हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का अपना प्यारा सा YouTube channel toppers classes by SSS में फिर से एक बार पुनः स्वागत है। अभी हम लोग क्लास 12 JAC BOARD SCIENCE में Term 1 एग्जाम के लिए बायोलॉजी में Model Set 1 में सभी एमसीक्यू प्रश्नों का सही उत्तर को जानेंगे। यानी अभी हम लोग जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी में Term 1 एग्जाम के लिए Model Set 1 में दिए गए सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का सही उत्तर को पढ़ेंगे और देखेंगे और जानेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1, सक्रिय प्रतिरक्षा के उदाहरण निम्न में से कौन है? टीकाकरण, पीयूष, बने बनाए प्रतिरक्षी, सभी। एक का सही उत्तर सभी होगा, ऑल। एक का सही उत्तर डी होगा, एक का सही उत्तर डी यानी ऑल। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 2, एक प्रतिरक्षी अणु को इस प्रकार से निरूपित किया जा सकता है। Option A H two L two. दो का सही उत्तर ऑप्शन ए होगा एच टू एल टू। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 3, तरल अनुक्रिया प्रतिक्रिया का संबंध है। ऑप्शन बी। तीन का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 4, कोशिका मध्यस्थ अनुक्रिया का संबंध है टी कोशिका से। चार का सही उत्तर बी होगा, चार का सही आंसर बी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 5, इंटरफेरॉन का स्राव किसके द्वारा होता है? इंटरफेरॉन का स्राव किसके द्वारा होता है? ऑप्शन डी सही उत्तर, विषाणु संक्रमित कोशिकाएं द्वारा। पांच का सही उत्तर ऑप्शन डी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 6, द्वितीयक प्रतिरक्षी अनुक्रिया होती है। द्वितीयक प्रतिरक्षी अनुक्रिया होती है तीव्र गति से। छह का सही उत्तर बी होगा, छह का सही उत्तर सही आंसर बी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 7, सहज प्रतिरक्षा से तात्पर्य है। सहज प्रतिरक्षा से तात्पर्य है ऑप्शन ए सही उत्तर, जन्मजात प्रतिरक्षा। सात का सही आंसर ऑप्शन ए होगा, सहज प्रतिरक्षा का मतलब होता है जन्मजात प्रतिरक्षा। सात का सही आंसर ऑप्शन ए। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 8, एक प्रतिरक्षी अणु जो अपरा को पार कर सकती है आई जी जी। आठ का सही उत्तर बी होगा, 8 नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर बी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 9, अतिरंजित अनुक्रिया एलर्जी से संबंधित प्रतिरक्षी अणु है आई जी ई। नौ का सही उत्तर सी होगा, 9 नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर सी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 10, पीयूष माँ के दूध में पाया जाने वाला प्रतिरक्षी अणु है। पीयूष यानी माँ के दूध में पाया जाने वाला प्रतिरक्षी अणु है। दस का सही उत्तर ऑप्शन डी होगा। दस का सही उत्तर option D I G A. Question number दस का सही आंसर ऑप्शन डी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अर्बुद वास्तव में क्या होता है? वैसी कोशिकाओं का समूह है जिसमें संस्पर्श संदमन का गुण मौजूद है। ग्यारह का सही उत्तर बी होगा। ग्यारह का सही आंसर बी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, अर्बुद के विभिन्न प्रकार हैं, सुदम, दुर्दम, उपरोक्त दोनों। बारह का सही उत्तर सी होगा। ट्वेल्थ का सही उत्तर सी होगा, उपरोक्त दोनों। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, एल्कोहल के लंबे समय तक अत्यधिक मात्रा में सेवन करने से हो सकने वाले नुकसान हैं यकृत की क्षति, श्वसनपात तथा हृदपात, प्रमस्तिष्क रक्तस्राव तथा तंत्रिका तंत्र को नुकसान, उपरोक्त सभी। तेरह का सही उत्तर डी होगा, ऑल ऑफ दिस यानी उपरोक्त सभी। तेरह का सही आंसर डी होगा, उपरोक्त सभी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, एलिसा किस सिद्धांत पर आधारित है? एलिसा टेस्ट किस सिद्धांत पर आधारित है? प्रतिजन प्रतिरक्षी अभिक्रिया पर। चौदह का सही उत्तर ए होगा। फोर्टीन का सही उत्तर ए होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, विडाल परीक्षण का संबंध निम्न में से किस रोग से है? विडाल परीक्षण का संबंध निम्न में से किस रोग से है? पंद्रह का सही उत्तर डी होगा, टाइफाइड। पंद्रह का सही उत्तर डी होगा, टाइफाइड। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग किस सिद्धांत पर आधारित है? ऑप्शन बी, डीएनए बहुविविधता पर। सोलह का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा, डीएनए बहुविविधता पर। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह नंबर सवाल देखिए, शब्द कोडन निम्न में से किससे संबंधित है? एमआरएनए से। कोडन शब्द एमआरएनए से संबंधित है, रिलेटेड है। सत्रह का सही उत्तर बी होगा। सत्रह का सही आंसर बी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन, प्रारंभिक प्रकुट एयूजी निम्न में से किस अमीनो अम्ल के लिए कूट है? प्रारंभिक प्रकुट एयूजी इनमें से किस एमिनो अम्ल के लिए कूट है?
ऑप्शन डी होगा मेथियोनिन। अठारह का सही उत्तर ऑप्शन डी होगा मेथियोनिन। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उन्नीस। अमीनो अम्ल की कुल संख्या कितनी है? एमिनो अम्ल की, एमिनो एसिड की कुल संख्या कितनी है? ट्वेंटी। मानव शरीर में एमिनो अम्ल की संख्या ट्वेंटी होती है। उन्नीस का सही उत्तर डी होगा। उन्नीस का सही आंसर डी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्रतिकृतियन की प्रक्रिया निम्न में से किस दिशा में होती है? फाइव वन से थ्री वन। ट्वेंटी का सही उत्तर ए होगा। आगे देखिए ट्वेंटी वन, आरएनए अणु से डीएनए अणु के निर्माण की प्रक्रिया किस नाम से जानी जाती है? Reverse transcription. ट्वेंटी वन का सही उत्तर बी होगा। ट्वेंटी वन का सही आंसर बी। आगे देखिए ट्वेंटी टू, इंटरफेज के किस अवस्था में डीएनए का प्रतिकृतियन संपन्न होता है? इंटरफेज के किस अवस्था में डीएनए का प्रतिकृतियन संपन्न होता है? ट्वेंटी टू का सही उत्तर ए होगा, एस फेज। ट्वेंटी टू का सही उत्तर ए होगा, एस फेज में। आगे देखिए ट्वेंटी थ्री, अपूर्ण प्रभाविता का उदाहरण निम्न में से किसमें देखने को मिलता है? ऑप्शन सी, तेईस का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा, स्नैपड्रैगन में। ट्वेंटी थ्री का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। आगे देखिए ट्वेंटी फोर, द्विसंकर में दृश्य प्रारूप अनुपात क्या होता है? ऑप्शन डी सही उत्तर, नाइन अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात वन। चौबीस का सही उत्तर डी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस, निम्न में से कौन सा क्रॉस परीक्षण क्रॉस को निरूपित करता है? ऑप्शन डी, ठीक है, ट्वेंटी फाइव का सही उत्तर ऑप्शन डी होगा। आगे देखिए ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स का रहा है पिलियोट्रॉपिज्म एक ऐसी परिघटना है जिसमें एक जीन एक से अधिक गुणों को नियंत्रित करते हैं। ट्वेंटी सिक्स का सही उत्तर ऑप्शन डी होगा। पिलियोट्रॉपिज्म एक ऐसी परिघटना है जिसमें एक जीन एक से अधिक गुणों को नियंत्रित करते हैं। ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर डी होगा। आगे देखिए ट्वेंटी सेवन, निम्न में से किसे आनुवंशिक पदार्थों के अंतर्गत रखा गया है? ट्वेंटी सेवन का सही उत्तर डी होगा, ए और बी दोनों।
ए और बी दोनों, ठीक है, डीएनए और आरएनए, ठीक है, केवल ए और बी दोनों होगा, डीएनए और आरएनए, यानी 27 का सही उत्तर डी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 28, 28 को देखिए, निम्न में से किस सिद्धांत को युग्मकों की शुद्धता का सिद्धांत भी कहा जाता है? ऑप्शन ए विसंयोजन नियम। 28 का सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। आगे देखिए 29, अपरा के द्वारा स्रावित हार्मोन निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, सब है। 29 का सही उत्तर ऑप्शन डी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 30, डीएनए की संरचना का द्विकुंडलित नमूना किसने प्रस्तुत किया? वाटसन और क्रिक ने। 30 का सही उत्तर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 30 का सही आंसर डी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 31, मलेरिया परजीवी का संक्रामक अवस्था निम्न में से कौन है? ऑप्शन बी, 31 का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। मलेरिया परजीवी का संक्रामक अवस्था निम्न में से कौन है? ऑप्शन बी सही उत्तर 31 का। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 32, बत्तीस नंबर क्वेश्चन को देखिए, मलेरिया परजीवी का लैंगिक चरण निम्न में से किसमें पूर्ण होता है? मच्छर में। 32 का सही उत्तर ए होगा, मॉस्किटो में, मच्छर में। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस, थर्टी थ्री, वैसे पदार्थ जो कैंसर उत्पन्न कर सकते हैं कहलाते हैं कैंसर जन। वैसे पदार्थ जो कैंसर उत्पन्न कर सकते हैं कहलाते हैं कैंसर जन। 33 का सही उत्तर ए होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 34, चौंतीस देखिए, इनमें से कौन सा जल द्वारा परागित नहीं होता है? इनमें से कौन सा जल द्वारा परागित नहीं होता है? वाटर लिली। चौंतीस का सही उत्तर डी होगा। 34 का सही आंसर डी। आगे देखिए अंतिम प्रश्न 35, लास्ट क्वेश्चन 35 को देखिए, चिपचिपाहट रहित परागकण किसकी विशेषता है? वायु परागित पुष्प का। 35 का सही उत्तर ए होगा। चिपचिपाहट रहित परागकण किसकी विशेषता है? वायु परागित पुष्प का। 35 का सही आंसर ए होगा। तो चलिए अभी हम लोग क्लास 12 बायोलॉजी में model set one term one exam के लिए सभी 35 एमसीक्यू क्वेश्चन का सही उत्तर को देखें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.